स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल exploring the automobiles पे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे hyundai Venue और tata nexon के comparison की। दोनों ही गाड़ियां एक suv हैं और फीचर्स से भरी हुई हैं। तो बिना किसी बकवास करे बढ़ते हैं वीडियो में आगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों ही गाड़ियों के टॉप मॉडल पेट्रोल वेरिएंट्स की। ये बता दूं कि दोनों ही गाड़ियों में दो दो महीने की वेटिंग है। स्टार्ट करते हैं हम hyundai Venue से। भाई जैसी ही आप इसकी फ्रंट प्रोफाइल देखोगे आपको दिखेगी एक ब्यूटीफुल सी खतरनाक सी ग्रिल। ग्रिल के बीचों बीच ही आप देखोगे hyundai का बड़ा सा लोगो। ऐसे ही डिजाइन में नई वाली क्रेटा भी आने वाली है, जिसकी वीडियो हम ऑलरेडी डाल चुके हैं चैनल पे, नहीं देखी है तो आई बटन पर लिंक आ रहा होगा। इसके अंदर हमें डे टाइम रनिंग एलईडी मिलती है। उसके बाद नीचे की साइड हमको इसका हेडलैम्प सेटअप देखने के लिए मिलता है। बात करें इसके साइड प्रोफाइल की तो 16 इंच के एलॉय व्हील्स देखने के लिए मिल जाते हैं इसके अंदर हमको। क्रोम डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, ORVM पे हमें इंडिकेटर मिल जाता है। ऊपर की साइड एक बढ़िया सी रूफ रेल देखने के लिए मिल जाती है। इस गाड़ी की बैक प्रोफाइल में सबसे पहले हमको दिखती है कनेक्टेड टेल लाइट्स, उसी के ठीक नीचे hyundai का लोगो। बहुत ही बॉक्सी और प्रीमियम सा एलईडी टेल लाइट का सेटअप मिलता है इसके अंदर। उसके नीचे की साइड हमको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। रियर स्किड प्लेट मिल जाती है जो कि फ्रंट में भी मिलती है। इसके डायमेंशंस की बात करें तो इसकी लेंथ मिल जाती है 3995, 1770 mm की विड्थ मिलती है और 1617 mm का हाइट मिलती है। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर हम बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस इसके अंदर 195 mm का मिलता है। बात करें इसके इंजन की तो इसके अंदर 1000 सीसी का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलता है। प्रोड्यूस करता है 120 पीएस की पावर और 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क। इसका टॉप मॉडल हमको मिलता है 7 स्पीड डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ। चलते हैं जरा इसके इंटीरियर में, जहां पर हम क्लियरली देख सकते हैं बहुत ही डिसेंट टाइप का डैशबोर्ड मिलता है। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है इसके अंदर हमको। कोल्ड ग्लव बॉक्स जैसे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं हमको इसमें। बात करें स्टीयरिंग कंट्रोल्स की तो एक साइड हमको cruise control देखने के लिए मिलता है और दूसरी साइड हमको मीडिया कंट्रोल मिलता है। सेंटर आर्मरेस्ट मिलता है हमको इसके अंदर एयर प्योरीफायर के सिस्टम के साथ। इसके अंदर हमको इमरजेंसी एसओएस और रोड साइड असिस्टेंट के फीचर्स भी मिलते हैं। बाकी इसके अंदर हमको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो कि रेंज बताता है। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी है इसके अंदर। पैडल शिफ्टर जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं इसके अंदर हमको। बाकी ऑटोमेटिक हेडलैम्प मिल जाते हैं। इसके अंदर ड्राइव मोड सेलेक्टर भी मिलता है जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे आपको दिखता है। कि single zone automatic climate control मिल जाता है इसके अंदर हमको नॉर्मल वाला। पीछे की साइड इसके अंदर हमको रियर एसी वेंट मिल जाते हैं चार्जिंग पोर्ट्स के साथ। रियर व्यू कैमरा मिल जाता है रिवर्स गाइडेंस के साथ। इसके अंदर हमको sunroof देखने के लिए मिल जाती है, रूफ रेल्स मिलते हैं और शार्क फिन एंटीना भी मिलता है। बूट स्पेस की बात करें तो इसके अंदर 350 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। अब चलते हैं हमारी tata nexon के साथ। अब अगर आप इसके फ्रंट प्रोफाइल में देखोगे तो इसमें आपको eyebrow shaped day time running light मिल जाती है। नीचे की साइड आपको एलईडी हेडलैम्प का सेटअप मिल जाता है। ग्रिल इसकी वेन्यू जैसी बड़ी नहीं है, लेकिन इसका भी एक अलग ही मजा है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसके अंदर भी हमको 16 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, वहीं रूफ रेल नहीं मिलती है। बैक की बात करें तो कनेक्टेड टेल लाइट मिल जाती है जो कि फुल्ली एलईडी है।
एक हिडन रियर वाइपर भी मिलता है। नीचे की साइड हमको एलईडी टेल लाइट सेटअप मिल जाता है। भाई इसमें भी स्किड प्लेट सामने से शुरू होकर पीछे खत्म होती है। इसकी डायमेंशंस की बात करो तो लेंथ तो सेम मिलती है, बट इसका विड्थ जो है हमको 1804 बीएचपी मिलता है और हाइट मिलती है 1620। इसका ग्राउंड क्लियरेंस भी वेन्यू से 13 mm ज्यादा है, जो कि है 208 mm। इसके अंदर हमको 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है 120 पीएस की पावर और 170 एनएम का टॉर्क। अब चलते हैं इसके इंटीरियर में, तो आप देख सकते हो थोड़ा फ्यूचरिस्टिक सा लगता है इसका इंटीरियर। यहाँ पे आपको स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है, उसी के साथ साथ कूल्ड ग्लव बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है। स्टीयरिंग कंट्रोल्स की बात करें तो एक साइड मिलता है आपको cruise control के फीचर्स और दूसरी साइड मीडिया कंट्रोल के फीचर्स। सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाता है इसके अंदर हमको, उसी के ठीक बगल में वायरलेस चार्जिंग की जगह, बीच में हमको मोड सेलेक्टर भी मिलता है सेवन स्पीड डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ। इसके अंदर काफी मैसिव सी 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है। इसके अंदर आप नेविगेशन भी चला सकते हो। ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर्स और ऑटोमेटिक हेडलैम्प जैसे फीचर्स मिलते हैं। इसके अंदर हमको 360 डिग्री कैमरा भी मिलता है, जो कि दिखता है हमको इसकी 10.25 इंच की फ्लोटिंग डिस्प्ले के अंदर। एयर प्योरीफायर को भी आप इसी से कंट्रोल कर सकते हो। इसके अंदर जो एसी कंट्रोल्स हैं वो बिल्कुल ही पूरे टच हैं। इसके अंदर भी हमको single zone automatic climate control मिलता है विद रियर वेंट्स और चार्जिंग पोर्ट के साथ। इसके अंदर हमको इलेक्ट्रिक sunroof देखने के लिए मिल जाती है रूफ रेल्स और शार्क फिन एंटीना के साथ। इसका बूट स्पेस की बात करें तो 385 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है इसके अंदर। सेफ्टी की बात करें तो दोनों के अंदर ही हमको ये फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। इसके साथ साथ दोनों के अंदर ही हमको सिक्स एयरबैग सेटअप मिलता है। tata nexon की ऑन रोड प्राइस पड़ जाती है आपको 17 लाख के आसपास और वेन्यू की पड़ जाती है साढ़े पंद्रह लाख के आसपास। तो आप वहीं से विनर का अंदाजा लगा सकते हो। तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हो कि आप कौन सी गाड़ी लेने जा रहे हो। ये ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।